हेलो प्रेंड में दीपक उपध्य है स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है टेक्निकल एनलेसिस ऑफ इस टॉक्स तो पर आज हम यहाँ पर डिसकस कर रहे हैं हिंडाल को शेर का टेक्निकल एनलेसिस तो पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक केंडल एक दिन को रिप्रेजन करते हैं आपको शोव कर रहे हैं यह उपर की तरफ हमने शेस्टो तीस तक को देखा लेकिन जब से श्टॉक 500 रुपए के नीचे आता है यहाँ पर आप देखेंगे एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली थी लेकिन उस बीच में भी हम यहाँ पर क्या दिखाए देता है कंसोलिडेशन यह देखेंगे यहाँ तक गिरा उपर की तरफ गया और 400 रुपए के अरौन यहाँ पर भी श्टॉक ने कंसोलिडेट किया था यह देखेंगा बस रेंज थोड़े से क्याती ब्रॉड आप देखेंगे बाड़े 400 के बीच में आपको यहाँ पर कंसोलिडेशन दिखाए दिया गिरावट हुई श्टॉक नीचे आता है कहां तक 360 रुपए तक 360 तक गिरने के बाद श्टॉक आपको फिर से उपर की तरफ जाता हुआ दिखाए देता है यहाँ पर अगर आप देखें एक बार फि यह देखेंगा अब यहाँ पर आप देखेंगे जो सपोर्ट हुआ है कहां पर हुआ है रेड लाइन जो की कौन सी लाइन है 200 दिनों के एक्सपोनेशन मुविंग एवरेज क्लाइन यहां से श्टॉक में फिर गिरावट हुई और इस गिरावट के साथ ही श्टॉक आप य ब्रेकडाउन करके नीचे की तरफ दिखाए दिता है 400 से 430 रुपए के आसपास हमें फिर से श्टॉक के अंदर होती है गिरावट और इस गिरावट का आप देख सकते है यह गिरावट एक बार फिर से 380 रुपए तक आती है और श्टॉक एक बार फिर उपर की तरफ गया कर रहे हैं तो नीचे की तरफ आपको 300 रुपए स्टॉप लगा होगा उपर की तरफ जो टार्गेट है वह आप कर रहेगा साड़े 400 रुपए फर्स टार्गेट यदि इससे ब्रेक आउट मिलता है तो 500 रुपए आपका यहाँ पर सेकेंड टार्गेट रहने वाला है तो उपर की तरफ अगर चलता है तो आपको 500 रुपए तक के टार्गेट बहुत जल्दी देखने को मिलेंगे लेकिन किसी भी इंट्री के पहले आपको रिस्क को समझ करके आपर इंट्री करना होगी तो कौंटिटी का जो आपका पेरामीटर रहेगा उसमें आप यह बात का ध की ट्री कर सकते हैं तो फिर यहाँ पर करेंगे वीडियो को फाइंड आप वीडियो अच्छा लगाए तो लाइक करके इंक्रेस कीजिएगा फ्रेंड केसा शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले थैंक्यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो